Antman and the Wasp Quantumania के बाद talk of the town and सभी की नज़रें सिर्फ एक ही तरफ थी, kang. I mean Thanos के बाद लोग सोच रहे थे कि मार्वल का नेक्स्ट बिग बैडी कौन होगा एंड कौन उसके टॉर्च को पास करके उसकी लेगेसी को आगे ले जाएगा। एंड उसका एक स्टेटमेंट या कह सकते हैं हिंट हमें Antman and the Wasp Quantumania में जॉनथन मेजर्स ने अपनी परफॉर्मेंस से दे दिया है। बट हम kang के बारे में जानते ही क्या हैं कि वो कहाँ से आया है, उसकी पावर्स क्या हैं, उसने यहाँ तक पहुँचने के लिए क्या-क्या किया है एंड ऑल्सो उसका अल्टीमेट गोल आखिर है क्या। And according to the mid and post credit scene ये सब थे कौन एंड इनका सबसे बड़ा मकसद है क्या। तो टेंशन मत लो, मैं आपको सब बताऊंगा। तो चलिए लेके चलते हैं आपको kang मेनिया या फिर कहें kang की डायनेस्टी में एंड बताते हैं आपको उसके बारे में। So without any further ado let's get started. तो kang का असली नाम होता है नथानियल रिचर्ड्स, जो कि थर्टी फर्स्ट सेंचुरी से बिलोंग करता हुआ एक इंसान होता है हमारी तरह, जिसके पास कोई भी पावर्स नहीं होती है, लेकिन ये अपने आप में एक जीनियस और हाई इंटेलिजेंस वाला इंसान होता है, जिसके पास वेरियस काइंड्स ऑफ टेक्नोलॉजी बनाने का दम होता है, जस्ट लाइक टोनी स्टार्क। और इसके यूनिवर्स में डॉक्टर डूम से फैसिनेट एंड इंस्पायर होके इसे भी जोश चढ़ता है कि यूनिवर्स को कॉन्कर करके उसी की तरह टेक्नोलॉजी का किंग बन जाए। सो इसके यूनिवर्स में नथानियल ने अपने टाइम में ट्रैवलिंग करने का एक डिवाइस बना लिया होता है, जिससे वो समय में आगे पीछे कहीं भी ट्रैवल कर सकता है। एंड फिर वो प्लान बनाता है कि वो पुराने वक्त से ही धीरे धीरे वर्ल्ड को कॉन्कर करेगा, जिसका प्रभाव आगे आने वाले टाइम पर होगा और वो इस पूरे ब्रह्मांड पर राज करेगा। जिस वजह से ये वक्त में पीछे ट्रैवल करके पहुंच जाता है एंशिएंट इजिप्ट में और वहां अपना नाम एंड शख्सियत बदल के बन जाता है फैरो Rama Tut, जो कि मिड क्रेडिट सीन में एंटमैन के ये था, जो और कोई नहीं बल्कि kang का ही एक पास्ट वर्जन है। एंड वहां जाके उसने सोचा कि वो एल सबानूर ए के ए अपोकलिप्स, जो हमने एक्समैन अपोकलिप्स में देखा था, उसे मार के इजिप्ट का रूलर बन जाएगा एंड राज करेगा। लेकिन उसकी ये इच्छा तोड़ने के लिए वहां आ जाते हैं फैंटास्टिक फोर फ्यूचर से उसे रोकने के लिए। तो उनसे बचने के लिए kang वहां से भाग के पहुंच जाता है ट्वेंटियथ सेंचुरी में एंड वहां उसकी मुलाकात होती है डॉक्टर डूम से। एंड डॉक्टर डूम से मिलके उससे इंस्पायर होकर वो भी अपने लिए एक आर्मर बनाता है एंड अपना डिस्गाइज बदल के बन जाता है स्कारलेट सेंचुरियन, जो हमने मिड क्रेडिट सीन में ये वाले kang को देखा था। और फिर वो धीरे धीरे वर्ल्ड बाय वर्ल्ड कॉन्कर करना शुरू करता है यूनिवर्सेस को एंड अपनी डायनेस्टी बनाता जाता है। एंड बाद में अपने गेटअप को फुली चेंज करके वो बन जाता है kang. एंड क्योंकि उसने इतनी दुनिया हासिल की थी इसलिए वो कहलाता है kang the Conqueror. देखो कॉमिक्स में kang के बहुत से अपीयरेंसेस हैं जो उसके अलग-अलग वेरिएंट्स नहीं बल्कि वो खुद है।
क्योंकि उसने टाइम में अलग अलग डिमेंशंस में ट्रैवल किया है, इसलिए हर एक यूनिवर्स में जब भी टाइमलाइन बनती थी तो हिस्ट्री में उसका एक वर्जन वहाँ रह जाता था, जिसे वेरिएंट का नाम दिया गया है। एंड सबकी ताकत एंड सोच एक दूसरे से बहुत अलग है। जैसे ये वाला kang है, इसका नाम होता है इमोर्टस, जो कि और कोई नहीं बल्कि Rama Tut and Scarlet Centurion Kang का ही फ्यूचर एंड समझ लो हायर वर्जन होता है। एंड immortus he actually में ही हू रिमेन्स होता है कॉमिक्स में, बट एमसीयू में इसे थोड़ा अलग एंगल दिया है मेकर्स ने, जो देखने वाली बात होगी कि इसका स्टोरी आर्क आगे जाकर क्या होता है। और इन सब कैंग्स को मिलाकर इस सोसाइटी को कहते हैं council of Kangs, जिसमें जितने भी मल्टीवर्स के कैंग्स के वेरिएंट्स हैं वो सब होते हैं जो हमने मिड क्रेडिट सीन में देखा है। एंड ऐसा ही एक council mister fantastic Reed Richards का भी होता है कॉमिक्स में, जिसे काउंसिल ऑफ रीड्स कहते हैं। एंड I am sure कि ये सारे kang थोड़े थोड़े पार्ट करके हमें एमसीयू के आगे आने वाली फिल्मों में ज़रूर दिखेंगे। एंड पोस्ट क्रेडिट सीन में जो kang हमने देखा था उसका नाम बताया गया है विक्टर टाइमली, जो कि ट्वेंटी सेंचुरी में बसा हुआ एक वेरिएंट होता है kang का। एंड उसने एक अपना खुद का शहर बसाया होता है जिसका नाम होता है टाइमली, एंड ये उसी का मेयर भी होता है। एंड अपने दूसरे वेरिएंट एंड एवेंजर्स से बचने के लिए ये वहाँ छुप कर अपनी ज़िंदगी बिता रहा होता है। फिर एक और kang होता है जिसका नाम होता है kang कॉन्ग, जो मार्वल के एप यूनिवर्स का kang होता है। जी हाँ, मार्वल का एक यूनिवर्स है जहाँ जितने भी सुपर हीरोज एंड विलन होते हैं वो सब एप के फॉर्म में होते हैं। फिर एक आयरन लैड होता है जो यंगर वर्जन होता है kang का, एंड इसे आगे आने वाले फ्यूचर के कॉन्सिक्वेंसेस पता होते हैं, एंड इसलिए ये पास्ट में जाके यंग एवेंजर्स की मदद करता है अपने ही वेरिएंट को हराने के लिए, ताकि फ्यूचर में जो डिस्ट्रक्शन हो उसे वो प्रिवेंट कर सके। और अपने वेरिएंट्स के अलावा भी kang के बहुत सारे लव इंटरेस्ट्स रहती हैं अलग अलग यूनिवर्सेस में, जैसे रवोना जिसे हमने लोकी में देखा था, उसके साथ रोमांटिक एंगल होता है kang का, एंड ये आगे जाके उसकी वाइफ भी बनती है एंड इनके बच्चे भी होते हैं। फिर इसके अलावा मैंटिस, kang एंड मैंटिस भी कॉमिक्स में लवर्स होते हैं। फिर नेब्यूला एंड kang भी रोमांटिक लवर्स होते हैं। कॉमिक्स में इवन एक यूनिवर्स में नेब्यूला kang को हराकर टेक ओवर भी कर लेती है यूनिवर्स को एंड बन जाती है kang नेब्यूला। फिर इसके अलावा अल्टरनेटेड यूनिवर्सेस में kang की बहुत सारी लव इंटरेस्ट होती हैं, जैसे Invisible Woman A K A Sue Storm and even Kamala Khan Miss Marvel भी। कुछ भी कहो, बड़ा रंगीन है अपना kang. एंड देखो, kang के पास कोई भी सुपर नेचुरल पावर्स नहीं है, बट इसका जीनियस लेवल दिमाग एंड जिस तरह की टेक्नोलॉजी उसने अपने लिए बनाई है वही उसकी सबसे बड़ी सुपर पावर्स है। आई I mean mean, आप खुद ही सोचो, उसके पास फोर्टियथ सेंचुरी की टेक्नोलॉजी होती है, टाइम ट्रैवलिंग डिवाइस की पावर्स होती हैं, प्लस मल्टीवर्स में कहीं भी ट्रैवल करने की पावर और टाइम को बदल भी देना। एंड क्या आपको पता है कि Rama Tut kang के पास एक गन होती है जिसका नाम होता है अल्ट्रा डायोड रे गन, जो किसी भी सुपर हीरो पर चली तो उसके पावर से वो वीक हो जाएंगे एंड अपनी सुपर पावर्स भी यूज नहीं कर पाएंगे।
मतलब एक आम इंसान के बन जाएंगे वो। That's something mind blowing. And देखो, आगे आने वाले एमसीयू की फिल्मों में हमें हर मूवी में kang का रेफरेंस देखने को मिलता रहेगा एंड आगे Avengers Kang Dynasty and Secret Wars में इसका एंड गेम देखने को मिलेगा, because kang को हराने के लिए सभी एवेंजर्स एक्समैन असेंबल होंगे। फिर एक बड़ा इवेंट होगा जिसके लिए I am damn sure कोई भी रेडी नहीं है और उसकी शुरुआत एंटमैन क्वांटममेनिया से हो गई है। सो देखने वाली बात होगी कि kang क्या-क्या कहर ढाता है मार्वल में और फैंस के दिलों पे। सो that's it, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब तो ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं आपसे आपके नज़दीकी यूट्यूब के ऐप पर, तब तक के लिए सी या, टाटा, बाय बाय।